Hello everyone, welcome to Tashuacademy. आप सभी व्यूअर का बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो शुरू करते हैं। उत्तराखंड हाई कोर्ट ARO का जो प्रारंभिक परीक्षा हुआ था 2018 का, उसका हल प्रश्न पत्र, उसमें जितने भी क्वेश्चन आए हुए थे वन लाइनर सारे हम यहाँ से करेंगे, और जिसका एग्जाम 29 दिसंबर 2019 को हुआ था। तो प्लीज़ फ्रेंड, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और अपने एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न को ज़रूर सॉल्व करिएगा।
फर्स्ट क्वेश्चन है, करतारपुर साहिब गुरुद्वारा कॉरिडोर पश्चिमी पंजाब जो पाकिस्तान में है के ज़िले में अवस्थित है, ये क्वेश्चन आया हुआ था। तो नारोवाल ज़िले में स्थित है ये, और ये शुरू किया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अब पंजाब के डेरा बाबा से लेकर पाकिस्तान के करतारपुर साहिब तक ये पूरा मतलब एक कॉरिडोर खोला गया था। तो ये जो पंजाब प्रांत में जो कॉरिडोर है वो किस ज़िले में है पाकिस्तान के, तो नारोवाल ज़िले में है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, चूँकि आना ही आना था, करंट का था, तो वो ज़िला पूछ लिया गया है, तो स्टैटिक टाइप का क्वेश्चन पूछ लिया गया है, तो वो नारोवाल ज़िले में था। दूसरा क्वेश्चन है, 2019 AFC Asian cup का आयोजन किया गया था, ये करंट का क्वेश्चन 2019 का, तो ये किया गया था UAE में, संयुक्त अरब अमीरात में। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध फिल्म निर्माता मृणाल सेन जिनका निधन हो गया था और वो उनका निधन कोलकाता में हुआ था, उनकी आयु कितनी थी? वैसे एज से तो क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं बेसिकली, बट मृणाल सेन काफ़ी जाने माने हैं, फिल्म निर्माता रहे हैं और इनकी एज ज़्यादा थी, 95 वर्ष में इनका देहांत हुआ है, तो इसलिए इसमें एज पूछ लिया गया है। तो क्वेश्चन में भी अगर आप पढ़ रहे हैं तो एज वगैरह भी ध्यान में थोड़ा रखा करिए। अगला क्वेश्चन है कि इसरो, इसरो के अध्यक्ष ने इसरो कर्मचारियों के नाम नए साल यानी 2019 के संदेश में वर्ष 2019 के लिए स्पेस मिशन का लक्ष्य रखा है। तो टोटल स्पेस मिशन का लक्ष्य रखा गया है 32 यानी 32। इसरो ने अपने इसरो कर्मचारियों के लिए और 2019 के लिए 32 मिशन का मिशन स्पेस मिशन का लक्ष्य रखा था, 32 टोटल थे। तो ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था ही, जो आना ही था। एमोस ओज जिनकी मृत्यु हुई है 28 दिसंबर 2018 को हुई थी, तो वो क्या थे? वो एक इजरायली लेखक थे, तो जिनकी मृत्यु हुई थी जिनका नाम था एमोस ओज, ये एक इजरायली लेखक थे, इनका निधन हो गया था। बांग्लादेश में वर्तमान आम चुनाव के लिए मतदान आयोजित किया गया था, तो 30 दिसंबर 2018 को बांग्लादेश में वर्तमान आम चुनाव के लिए मतदान किया गया था। देखिए क्वेश्चन कितने मतलब थोड़ा सा टफ बनाए गए हैं कि डेट पूछी गई है, कितने वर्ष में उनकी डेथ हुई है और ये कब मनाया गया, कब ये जो चुनाव हुए थे बांग्लादेश में किस डेट को हुए थे, तो काफ़ी ठीक क्वेश्चन पूछा गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक ही आपात नंबर 112 लागू करने वाला प्रथम राज्य है हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश 112 जो इमरजेंसी नंबर अभी लागू किया गया है तो वो पहला राज्य है हिमाचल प्रदेश लागू करने वाला पहला राज्य है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और 112 में आप सभी जितने भी नंबर हमारे 100 थे, 108, इस पे सभी कॉल करके आप सारी सुविधाएं इसी पे ले सकते हैं। जनवरी 2019 में women of India organic festival का आयोजन कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था चंडीगढ़ में। ये भी करंट का क्वेश्चन है। जनवरी 2019 में women of India organic festival Chandigarh में हुआ है। अगला देखते हैं, केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में पहलाज निहलानी की जगह किसने ली है? तो उनकी जगह पे नियुक्त की गई थी प्रसून जोशी की। जो हमारा केंद्रीय केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड है, प्रमाणन बोर्ड है, उसके अध्यक्ष के रूप में प्रसून जोशी की नियुक्ति की गई है। ऑस्कर 2018 के लिए भारतीय प्रविष्ट हेतु नामांकित किया गया था। 2018 क्वेश्चन पूछा गया है, तो 2018 ऑस्कर के लिए न्यूटन मूवी जो थी उसको नामांकित किया गया था 2018 में जो किया गया था। अगला देखते हैं, भारत में जीएसटी कब लागू हुआ है? तो भारत में जीएसटी 1 जुलाई 2017 को लागू हुआ है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा भी जाता है। तो GST goods and service tax ये 1 जुलाई 2017 से लागू है भारत में। मिशन इंद्रधनुष भी बहुत बार पूछा गया है, ये हमारे प्रतिरक्षण से है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिसको भी देखिएगा। भारत की पहली बुलेट ट्रेन आरंभ की जाएगी, अभी हुआ नहीं है, अहमदाबाद से मुंबई के मध्य प्रस्तावित है। तो पहली बुलेट ट्रेन जो चलेगी अहमदाबाद और मुंबई के मध्य, तो चूँकि अभी आरंभ की जाएगी तो ये आपके आने वाले सभी एग्जामों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट भी होगा। राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को मनाया जाता है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस होता है। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर नहीं रहे हैं तो मोंटेक सिंह आहलू आहलू आहलूवालिया नहीं रहे हैं। क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, तीन लोगों का नाम देगा जो रहे हैं और जो नहीं रहे हैं उनका नाम देगा और ये आंसर पूछता है। तो मोंटेक सिंह आहलूवालिया कभी भी आरबीआई के गवर्नर नहीं रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि वर्ष 2020 ओलंपिक खेल आयोजित किए जाएंगे टोक्यो में। तो 2020 का जो ओलंपिक खेल आयोजित किया जाएगा वो टोक्यो जापान में किया जाएगा। ये हमने अभी एक वीडियो पूरा बनाया हुआ है ओलंपिक खेल का, ये हम लास्ट में आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे देंगे और लास्ट में इस वीडियो का एक डेमो भी दे देंगे आपको, जिससे आप सारे ओलंपिक खेल जितने भी खेल हैं आगामी वो सारे देख सकते हैं। तो 2020 का जो ओलंपिक खेल है टोक्यो जापान में होना है। चूँकि ये 2020 में कोरोना डिजीज़ चल रही है, इस वजह से ये सारी चीज़ें पोस्टपोन कर दी गई हैं। फिर भी क्वेश्चन तो आपका पूछा ही पूछा गया कहाँ प्रस्तावित था।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, Renuka ji dam multipurpose project के लिए राज्यों ने समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। तो रेणुका जी डैम के लिए जो है छह राज्यों ने उस पर हस्ताक्षर किए हैं। Renuka ji dam multipurpose project के लिए छह राज्यों ने उस पर हस्ताक्षर किए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया ऑनलाइन अभियान कौन सा है? तो वेव वंडर वुमेन काफ़ी फेमस रहा है ये इनका अभियान। तो ये महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा वेव वंडर वुमेन शुरू किया गया है। अगला देखते हैं, भारतीय कृषि में योगदान के लिए प्रथम वर्ल्ड एग्रीकल्चर प्राइज प्रदान किया गया था। तो प्रथम वर्ल्ड एग्रीकल्चर प्राइज जो किया गया था एम एस स्वामीनाथन को दिया गया था भारतीय कृषि में योगदान के लिए। इन हरित क्रांति का श्रेय भारत में इन्हीं को जाता है। यूनिसेफ की, यूनिसेफ द्वारा भारत की पहली यूथ ब्रांड एम्बेसडर बनाई गई हैं। तो पहली यूथ ब्रांड एम्बेसडर हिमा दास हैं। पहली यूथ ब्रांड एम्बेसडर यूनिसेफ की हिमा दास हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी को मनाया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। उत्तराखंड के राज्यपाल नहीं रहे, चूँकि ये उत्तराखंड ARO का एग्जाम था तो उत्तराखंड से भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। तो इसमें से उत्तराखंड के राज्यपाल नहीं रहे नित्यानंद स्वामी जी, उत्तराखंड के राज्यपाल नहीं रहे हैं। ग्लोबल सोलर काउंसिल के पहले भारतीय अध्यक्ष कौन हैं? तो Pranav R Mehta global solar council के पहले अध्यक्ष, भारतीय अध्यक्ष हैं Pranav R Mehta. Universal basic income को लागू करने वाला पहला राज्य है, यूनिवर्सल बेसिक इनकम को लागू करने वाला पहला राज्य है सिक्किम। गंगा जल प्रोजेक्ट शुरू किया गया है, तो गंगा जल प्रोजेक्ट जो है हमारा उत्तर प्रदेश में शुरू किया गया है। गंगा जल प्रोजेक्ट उत्तर प्रदेश में शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय पैनो, पैनोरमा फिल्म उत्सव 2019 आयोजित किया गया था। तो भारतीय पैनोरमा फिल्म उत्सव 2019 नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। करंट का क्वेश्चन है। अढ़ाई दिन का झोपड़ा निर्मित कराया गया था, तो ये किसके द्वारा निर्मित कराया गया था? अढ़ाई दिन का झोपड़ा कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा कराया गया था। अढ़ाई दिन का झोपड़ा, ये पूछा जाता है अढ़ाई दिन का झोपड़ा है क्या एक्चुअली? तो ये एक मस्जिद है, ये एक मस्जिद है और कहाँ पे है? ये अजमेर में है। कहाँ पे है? अजमेर में है। क्वेश्चन पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, कुतुबुद्दीन के शासनकाल में राजधानी कहाँ थी? उसी से जुड़ा क्वेश्चन और पूछ लिया गया है। तो राजधानी कहाँ थी? लाहौर में थी। तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना की है, तो अकबर का शासनकाल था और यहीं पे जो है किया गया है। अकबर का शासनकाल के दौरान ही तुलसी जी ने रामचरितमानस की रचना की है। अमीर खुसरो संगीतकार एवं एक क्या थे? तो सूफी संत थे ये, फारसी व हिंदी लेखक थे, इतिहासकार और विद्वान थे। इतने सारे गुण थे अमीर खुसरो के पास।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, बंगाल शासन के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो वारेन हेस्टिंग्स जो थे बंगाल शासन के प्रथम गवर्नर जनरल थे। बहुत बार क्वेश्चन वन लाइनर पूछे जाते हैं, ये रेलवे वगैरह में भी काफ़ी पूछे जाते हैं। 1918 के अहमदाबाद मजदूर हड़ताल का नेतृत्व किसने किया था? तो ये इसका नेतृत्व अहमदाबाद मिल मजदूरों का हड़ताल महात्मा गांधी ने किया था। और इससे पहले हुआ था चंपारण का हुआ था, चंपारण चंपारण का वहाँ हुआ था बिहार में, वो भी महात्मा गांधी ने ही किया था। कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन है? तो श्रीमती सरोजिनी नायडू जो हैं भारतीय कांग्रेस कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष थीं श्रीमती सरोजिनी नायडू। धर्म जनता के लिए है, धर्म जनता के लिए अफीम की तरह है, ये किसने कहा था? कार्ल मार्क्स ने कहा था। ये भी काफ़ी बार पूछा गया है, सारे इंपॉर्टेंट ही क्वेश्चन है कि धर्म जनता के लिए अफीम की तरह है, तो कार्ल मार्क्स ने कहा था। उदारवाद का मूल सिद्धांत क्या है? तो उदारवाद का उदारवाद का मूल सिद्धांत है व्यक्तिगत स्वतंत्रता। व्यक्तिगत स्वतंत्रता उदारवाद का मूल सिद्धांत है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि वियना कांग्रेस का समन्वयक था, तो वियना कांग्रेस का समन्वयक कौन था? मेटरनिक था। वियना कांग्रेस का समन्वयक जो था वो मेटरनिक था। इंग्लैंड में हाउस ऑफ कॉमन के पहले भारतीय सदस्य थे, पहले सदस्य थे ये थे दादा भाई नौरोजी, जिनको भारतीय सदस्य थे जिनको ओल्ड ओल्ड एंग्री मैन कहा जाता है। भारत छोड़ो आंदोलन के समय भारत में समानांतर सरकार सर्वप्रथम बनी थी, तो समानांतर सरकार सबसे पहले बलिया में बनी थी। भारत छोड़ो आंदोलन के समय भारत में समानांतर सरकार बनी थी, बलिया में बनी थी। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेतुबंध किसकी रचना है? तो सेतुबंध प्रवर सेन द्वितीय की रचना है। नेपोलियन और पोप के मध्य हुए समझौतों को कहा जाता है कानकोरडट। कानकोरडट कहा जाता है नेपोलियन और पोप के मध्य हुए समझौते को। भीमबेटका शैलाश्रय स्थल कहाँ है? तो भीमबेटका शैलाश्रय मध्य प्रदेश में है। पुष्यमित्र शुंग द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ किए जाने के बारे में जानकारी मिलती है, तो ये अयोध्या अभिलेख में। चूँकि रामायण में अश्वमेध यज्ञ के यज्ञ की जो है जिक्र किया गया है, रामचंद्र जी करते हैं, तो ये अयोध्या अगर पुष्यमित्र शुंग द्वारा अश्वमेध यज्ञ के बारे में आए तो वो अयोध्या अभिलेख में ही जानकारी उसकी मिलती है। अगला देखते हैं, फ्रांस में बुर्बो वंश की स्थापना किसने की थी? तो फ्रांस में एक बुर्बो वंश था, उसकी स्थापना हेनरी चतुर्थ ने की थी। और लास्ट जजमेंट के चित्रकार कौन है? माइकल एंजेलो। ये काफ़ी बार लास्ट जजमेंट पूछा गया है, हर एग्जाम में लगभग देखने को मिलता है। तो माइकल एंजेलो ने जो है लास्ट जजमेंट के चित्रकार थे। आधुनिक काल का चाणक्य किसे कहा जाता है? तो आधुनिक काल का चाणक्य मैकियावेली को कहा जाता है। मैकियावेली ही जो है आधुनिक काल का चाणक्य कहा जाता है मैकियावेली को। नायब मुल्कत का पद सृजित किया गया था, तो नायब मुल्कत एक पद था जिस जो सृजित किया गया था बैराम शाह के शासनकाल में। तो बैराम शाह के शासनकाल में नायब मुल्कित मुमलिकत का एक पद था जो सृजित किया गया था। 2001 से 2011 के मध्य भारत में न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि दर दर्ज की गई थी, तो नागालैंड में न्यूनतम जो है जनसंख्या वृद्धि दर्ज दर्ज की गई थी। संयुक्त राज्य अमेरिका में बसंतकालीन गेहूं की खेती के लिए प्रसिद्ध है। तो बसंतकालीन गेहूं की खेती के लिए उत्तरी डकोटा राज्य जो है बसंतकालीन गेहूं के लिए काफ़ी फेमस है यूएसए में, अमेरिका में। पीर पंजाल श्रेणी स्थित है तो लघु हिमालय में पीर पंजाल श्रेणी स्थित है। पीर पंजाल का जो एक्चुअली लोकेशन है वो लघु हिमालय ही है। अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है बोमाडीला दर्रा। बोमाडीला दर्रा कहाँ पे है? अरुणाचल प्रदेश में है और जो जोड़ता है तिब्बत को। भारत में सर्वाधिक भारत में सर्वाधिक कोयले के भंडार पाए जाते हैं तो झारखंड का झरिया है, वहाँ पे जो है भारत में सर्वाधिक कोयले के भंडार पाए जाते हैं। पंचमढ़ी हिल स्टेशन स्थित है तो सतपुड़ा पहाड़ी में Pachmarhi hill station, Pachmarhi hill station Satpura पहाड़ी में स्थित है। जापान में चावल के कटोरे के नाम से जाना जाता है तो होन्सु द्वीप जो है जापान का होन्सु द्वीप है और वहाँ पे वो जापान में चावल के कटोरे से नाम से जाना जाता है। उष्ण एवं उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्र के कृषिगत प्रमुख विशेषता है गहन कृषि है। गहन कृषि है इसकी विशेषता उष्ण उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्र की। हुदहुद चक्रवात आया हुआ था, काफ़ी न्यूज़ में भी रहा है, देखिए कोई ऐसा इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया गया है। आंध्र प्रदेश के तटीय प्रदेशों पे हुदहुद चक्रवात आया हुआ था। और ग्रीन बीच माध्य समय कहाँ से लिया जाता है तो जीरो डिग्री देशांतर से ग्रीन बीच मीन टाइम लिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि संयुक्त राज्य अमेरिका के महान झील परिक्षेत्र के प्रमुख लौह अयस्क खनन क्षेत्र हैं। तो जो यूएसए जो यूएसए का यानी संयुक्त राज्य अमेरिका का जो भी झील परिक्षेत्र है लौह अयस्क के लिए वह है डुलुथ, काफ़ी पूछा गया है, मेसाबी और वर्मिलियन, ये तीनों जो क्षेत्र हैं वो लौह अयस्क के लिए हैं यूएसए के, काफ़ी फेमस क्षेत्र हैं ये। अच्छा, क्रॉप यानी सस्य संयोजक सूचकांक ज्ञात करने के लिए उसका फॉर्मूला क्या है तो डेल्टा है under root sigma D square upon N. तो ये विधि का उपयोग किया जाता है इस सूत्र के लिए जानने के लिए। जेसी बेबर ने इस सूत्र को दिया था कि अगर सस्य यानी क्रॉप संयोजन सूचकांक ज्ञात करना है तो आप इस फार्मूले का इस्तेमाल करें। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व कहाँ पे है? तो सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व हमारे बिहार में है, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व है। बोकारो लौह इस्पात संयंत्र कहाँ है? तो बोकारो का है झारखंड में। इसका एक याद करने का तरीका बोझा होता है जो किसान उठाते हैं, तो बोझा बोकारो और झारखंड। तकला मकान कहाँ पे है? तकला मकान मरुस्थल है, यह है चीन में। अगला देखते हैं जेनोवा प्रसिद्ध एवं प्रमुख बंदरगाह। जेनोवा प्रसिद्ध एवं प्रमुख बंदरगाह है कहाँ पे? इटली। इटली का एक प्रसिद्ध बंदरगाह है जिसका नाम है जेनोवा। इंदिरा गांधी भव्य तापीय शक्ति परियोजना स्थित है हरियाणा में। इंदिरा गांधी भव्य तापीय शक्ति परियोजना कहाँ पे स्थित है? हरियाणा में। हवांग हो एक नदी है जो चीन के शोक के नाम से जानी जाती है, ये गिरती है पीला सागर में। पीला सागर में गिरती है, चीन के शोक के नाम से कौन सी नदी जाती है? ये भी क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है, तो वो है होंग हो नदी, चीन के शोक के नाम से जानी जाती है। सिपकिला दर्रा आपके हिमाचल प्रदेश में है जो सतलज घाटी में है। हिमाचल प्रदेश सतलज घाटी में है ये।
2011 की जनगणना के अनुसार अनुसूचित जाति की जनसंख्या सर्वाधिक है तो अनुसूचित जाति की जनसंख्या है उत्तर प्रदेश राज्य में सर्वाधिक है। एससी की बात कर रहा है तो सर्वाधिक एससी जो है उत्तर प्रदेश में है। प्रथम विधि आयोग के अध्यक्ष कौन रहे हैं? तो प्रथम विधि आयोग के अध्यक्ष लॉर्ड मैकाले रहे हैं। क्रिप्स मिशन भारत में कब आया था? क्रिप्स मिशन 22 मार्च 1942 को आया हुआ था। 22 मार्च 1942 को क्रिप्स मिशन भारत में आया हुआ था। ब्रिटिश संसद द्वारा मद्रास व मुंबई में रिकॉर्ड न्यायालय स्थापित करने की अधिकारिता सम्राट को प्रदान करने का अधिनियम पारित किया गया था। तो 1797 में ये पारित किया गया था ब्रिटिश संसद द्वारा मद्रास व बम्बई में रिकॉर्ड न्यायालय स्थापित करने की अधिकारिता सम्राट को दे दिया गया था। मुगल बादशाह शाह आलम के द्वारा कंपनी को बंगाल की दीवानी प्रदान की गई थी सत्रह सौ पैंसठ में। शाह आलम द्वितीय को बंगाल की दीवानी सत्रह सौ पैंसठ में दे दी गई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के द्वारा सुप्रीम कोर्ट स्थापित किया गया था। तो रेगुलेटिंग के द्वारा सुप्रीम कोर्ट सबसे पहले कलकत्ता में स्थापित किया गया था, उसके बाद फिर दिल्ली ले जाया गया। सबसे पहले जो था वो कलकत्ता में ही था। बम्बई में भूमि अधिग्रहित करने वाली यूरोपीय राष्ट्रों में पुर्तगाली सर्वप्रथम आए थे, पंद्रह सौ चौंतीस ईस्वी में आए थे। पंद्रह सौ चौंतीस ईस्वी में बम्बई में भूमि अधिग्रहित में थे, वैसे तो चौदह सौ अट्ठानवे में आए थे। सबसे पहले वास्को डिगामा आया था खोजते खोजते, लेकिन अगर बम्बई की भूमि में अधिग्रहण की बात करते हैं तो पंद्रह सौ चौंतीस में आए थे सर्वप्रथम। रेनवाई का सिद्धांत जो है संबंधित किससे है? व्यक्तिगत व्यक्तिगत अंतर्राष्ट्रीय विधि से है। रेनवाई का सिद्धांत व्यक्तिगत अंतर्राष्ट्रीय विधि से है। भारतीय न्यायालयों से इंग्लैंड की प्रिवी काउंसिल में अपील करने की शुरुआत की गई थी, जो 1726 के चार्टर के अंतर्गत आती है। 1726 के चार्टर के अंतर्गत भारतीय न्यायालयों से इंग्लैंड की प्रिवी काउंसिल में अपील करने की शुरुआत की गई थी। लैक्स लोकाई रिपोर्ट जो है वो किससे, किसने प्रस्तुत की थी? प्रथम विधि आयोग द्वारा ये लैक्स लोकाई रिपोर्ट प्रस्तुत की गई थी। चोल्ट्री कोर्ट से किससे संबंधित है? चोल्ट्री कोर्ट छोटे मोटे वादों से है। चोल्ट्री कोर्ट बनाई गई थी छोटे मोटे वाद, चोरी से किसी की बाग से आम तोड़ लेना, ये सब छोटे मोटे डिस्प्यूट के लिए चोल्ट्री कोर्ट जो है रिलेट करता है। 1772 की न्यायिक योजना के अंतर्गत स्थापित सदर निजामत अदालत में अदालत में एक भारतीय जज भी शामिल होता है, जिसे कहा जाता था दरोगा या अदालत। तो जो सदर निजामत अदालत थी 1772 की बात है, तो उसमें एक भारतीय जज भी होता था जिसको दरोगा या अदालत भी कहा जाता था। न्याय मित्र कौन होता है? वह व्यक्ति जो स्वेच्छा से अथवा न्यायिक कार्रवाई में न्यायालय की सहायता करता है, तो ये न्यायालय ही आमंत्रण करता है न्याय मित्र को। रेस इस्पा लोक्यूटर सूत्र इंगित करता है घटना स्वयं प्रमाण है। ये एक लैटिन वर्ड है रेस इस्पा लोक्यूटर, कि जो कहता है कि घटना ही स्वयं प्रमाण है। यूबी जस ईबी रेमेडियम इंगित करता है जहाँ अधिकार है वहाँ उपचार है।
जहाँ अधिकार है वहाँ उपचार है, ये भी एक लैटिन वर्ड है जिसका अर्थ होता है जहाँ अधिकार है वहाँ उपचार है। उपशमन का अर्थ क्या होता है? कम कर देना होता है। उपशमन कम कर देना होता है। उपमत होने से तात्पर्य होता है मूक सहमत देना होता है। उपमत क्या का मतलब होता है? मूक सहमति। म्यूटेस, म्यूटेटिस म्यूटेंडिस, मुटैटिस या मुटेंडिस से तात्पर्य क्या है? यथावश्यक परिवर्तनों से है। मुटैटिस मुटेंडिस यथावश्यक परिवर्तन से। सारे लैटिन वर्ड हैं। उत्तराखंड ARO में लैटिन वर्ड जो है लॉ के क्षेत्र से काफ़ी पूछे जाते हैं। इंटर एलिया जो है अन्य बातों के साथ साथ है। इंटर एलिया अध्यस्थगन का मतलब होता है एक निश्चित अवधि के लिए ऋणी को भुगतान मुलतवी रखने का विधिक अधिकार होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अपकरण से तात्पर्य क्या होता है। तो अपकरण से होता है विधिक कार्य का अनुचित पालन करना, अपकरण से तात्पर्य होता है। ईजुस डेम जेनरिस से तात्पर्य है उसी प्रकार का। ईजुस डेम जेनरिस का मतलब है उसी प्रकार से। न्यूडम पैक्टम बिना प्रतिफल के। परसोना नॉन ग्रांटा किसी देश को अस्वीकार योग्य एक व्यक्ति। इतने सारे क्वेश्चन ARO में, यूपी के ARO में नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन अगर उत्तराखंड ARO आप दे रहे हैं तो वहाँ पे 10 से 15 लैटिन वर्ड के ज़रूर उसके मीनिंग पूछे जाते हैं। अगला देखते हैं पेडेंटीलाइट। पेडेंटीलाइट का मतलब है वादकालीन। पैक्टा संट सर्वांडा अंतर्राष्ट्रीय विधि से। इन सब का लैटिन वर्ड कुछ होते हैं, करीब 100 लैटिन वर्ड काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, तो कुछ तो आप नोट कर लीजिए, जिसको लर्न कर लीजिए, तो ये आपके अगले एग्जाम में काफ़ी काम करेगा। पर इनक्वेरियम का मतलब होता है अनवधानता। पर इनक्यूरियम का मतलब होता है अनवधानता। बिजी विजी लैटिन बस, विजी लैटिन बस एट नॉन डोर्मी इंटिबस जूरा स वेनियंट से तात्पर्य है विधि जागरूक की सहायता करती है, ना कि सुसुप्त की। ये भी एक लैटिन वर्ड ही है। नोसीटर असोसिस है ये सह चर एड़ जायते ज्ञाते। एंड बेलोरम मूल्यानुसार। प्रो बोनो पब्लिको जनहित में। और प्राइमा फेसिया प्रथम दृष्टया। प्राइमा फेसिया काफ़ी इंपॉर्टेंट, जिसमें प्रथम दृष्टया जो साक्ष्य होता है उसको प्रथम जो चीज़ें होती हैं वही प्राइमा फेसिया हैं। 1780 की न्यायिक योजना का मूल लक्षण क्या था? राजस्व और न्यायपालिका के कार्यों के मध्य पृथक्करण बनाना था। 1780 की न्यायिक योजना का मूल लक्षण यही था। सर्किट कोर्ट प्रणाली का अंत किया गया था। लॉर्ड बैंटिंग ने सर्किट कोर्ट प्रणाली का अंत कर दिया था। मुख्य न्यायाधीश, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश इम्पे पर न्यायिक हत्या करने का आरोप लगा था। नंद कुमार ने केस किया था कि सुप्रीम कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं इम्पे, इन पे न्यायिक हत्या का केस जो है नंद कुमार ने किया था। तो ब्रिटिश नागरिकों को कंपनी के दीवानी क्षेत्राधिकार में रखने वाला ब्लैक एक्ट पारित किया गया था। 1836 में ब्लैक एक्ट पारित किया गया था। ब्लैक एक्ट क्या था कि ब्रिटिश नागरिकों को कंपनी के दीवानी क्षेत्राधिकार में रखने के लिए ब्लैक एक्ट लाया गया था। प्रथम बार विधि के अनुसार शासन के सिद्धांत को लागू किया गया था। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने लागू किया था विधि के सिद्धांत को। न्यायिक अगला देखते हैं, न्यायिक काम के बोझ को अदालत में कम करने तथा वादों को शीघ्र निपटाने के उद्देश्य से कोर्ट फीस लगाई गई थी। तो ये जॉन सोर ने लगाई थी कोर्ट फीस, जॉन सोर ने लगाई थी कोर्ट फीस। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इलाहाबाद में द्वितीय सदर दीवानी अदालत तथा सर निजामत अदालत स्थापित की गई थी। तो ये लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा स्थापित की गई थी। इलाहाबाद की बात है तो यूपी लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वैसे ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट जो पूछे पूछे जाते हैं। तो द्वितीय सदर दीवानी अदालत और सदर निजामत अदालत दोनों स्थापित किया था लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने इलाहाबाद में। सदर अदालतों में मुख्य न्यायाधीश को नियुक्त नियुक्ति गवर्नर जनरल की काउंसिल के सदस्यों में से करने की प्रथा को पूर्ण रूप से बंद कर दिया था। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने इसको पूर्णतया बंद कर दिया था। भारतीय विधि रिपोर्ट अधिनियम प्रथम बार पारित हुआ था 1875 में पारित किया गया था भारतीय विधि रिपोर्ट अधिनियम। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कत्यूरियों की राजधानी का पांडुकेश्वर ताम्रपत्र में वर्णित नाम क्या था? तो जो कत्यूरियों की राजधानी था तो उनके पांडुकेश्वर के ताम्रपत्र में वर्णित था कार्तिकेयपुर, कार्तिकेयपुर था। उत्तराखंड में राज्यस्तरीय डेयरी प्रशिक्षण संस्थान कहाँ है? तो ये है लालकुआं में। तो उत्तराखंड के एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि सुलेमित करना था इसमें, तो कौन सुलेमित है? खमीटा जो है शारदा से है, चीला जो है गंगा है, छिबरो जो है टोन से है और डालीपुर जो है यमुना नदी से। तो ये सारे नदी हैं, ये जगह के नाम दिए हैं, कहाँ कहाँ से हैं, तो सारे सुलेमित हैं। उत्तराखंड की स्थापना के पश्चात इसकी आय में तृतीय क्षेत्र का योगदान बढ़ रहा है। तृतीय क्षेत्र कौन सा होता है? जो हमारा सर्विस सेक्टर होता है, सेवा क्षेत्र। उत्तराखंड में भारतीय रिजर्व बैंक का उप कार्यालय स्थापित किया गया था, जून 2006 में स्थापित किया गया था। आरबीआई का जो उप कार्यालय है। देहरादून में स्थापित प्रथम संस्थान कौन सा है? तो भारतीय सर्वेक्षण विभाग, ये भी काफ़ी बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है। भ्रंश रेखा लघु हिमालय को महान हिमालय से पृथक करती है, तो ये मुख्य केंद्रीय भ्रंश यानी छेप से करती है। उत्तराखंड के साक्षरता प्रतिशत के अनुसार जनपदों का आरोही क्रम है, तो जनपदों का आरोही क्रम ये है, हरिद्वार के बाद उत्तरकाशी के बाद टेहरी, फिर गढ़वाल, टेहरी गढ़वाल और बागेश्वर। ये भी सुमेलित करना है कि दुधातोरी शिखर कहाँ पे है, तो गढ़वाल जनपद में है, भागीरथी नदी कहाँ पे, टेहरी बाद पे है, और खतलिंग ग्लेशियर कहाँ है, टेहरी गढ़वाल जनपद में है। और सर्वोच्च शिखर कौन सा है वहाँ का, वो हर देवल है, हर देवल वहाँ का सर्वोच्च शिखर है। 2011 की जनगणना के अनुसार अनुसूचित जनजाति का उच्चतम प्रतिशत कहाँ पे है? उधम सिंह नगर में एसटी की सबसे ज़्यादा प्रतिशतता है। उत्तराखंड से राज्यसभा सदस्य चुने जाते हैं, तो टोटल तीन जो चुने जाते हैं राज्यसभा से। उत्तराखंड में विधानसभा के सदस्य राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए जाते हैं, जो विधानसभा हैं उनमें राज्यपाल के द्वारा जो है मनोनीत किए जाते हैं, तो केवल एक मनोनीत किया जाता है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये भी सुलेमित करना है कि हरिदत्त भट्ट शैलेश जो है एक लेखक थे, का लेखक हैं और कालू महाराज स्वतंत्रता सेनानी और एकता बिष्ट जो है क्रिकेट खिलाड़ी हैं, तो ये सुलेमित करना था। उत्तराखंड पंचायत राज में महिलाओं के लिए आरक्षित स्थानों का प्रतिशत है पचास, फिफ्टी प्रतिशत है। पंचायत में महिलाओं का आरक्षित स्थान फिफ्टी परसेंट है। कुणिंद नरेशों से संबंधित है धनभूति, अमोघभूति। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि उत्तराखंड में अशोक का शिलालेख स्थित है कालसी में। कालसी में जो है इनका शिलालेख स्थित है। ये सुलेमित करना है कि तालेश्वर ताम्रपत्र, तो ये पर्वताकार ब्रह्मपुर राज्य में है। ये भी सुलेमित करना है कि C B R C B R I कहाँ पे है, तो सी बी आर आई रुड़की में है, उच्च न्यायालय नैनीताल में है और फूलों की घाटी चमोली में है। फूलों की घाटी चमोली उत्तराखंड, ये बहुत पूछा जाता है। चंद्र राजा जिसने खसिया टोला डांडा में आलमनगर नामक राजधानी स्थापित की है, तो यह बालो कल्याण चंद्र। श्रीनगर में अपनी राजधानी बनाई थी, तो श्रीनगर में बनाई थी अजय पाल ने। नदी जिसको अपनी सीमा बनाने के लिए गढ़वाल और कुमाऊं के राजा युद्धरत रहते थे, तो पश्चिमी रामगंगा थी। इसके लिए जो है दोनों गढ़वाल और कुमाऊं के दोनों राजा जो होते हैं हमेशा युद्धरत रहते थे। उत्तराखंड संबंधित नहीं, तो संसाल जाति, संथाल जाति जो है उत्तराखंड, उत्तराखंड से संबंधित नहीं है। उत्तराखंड क्रांति दल की स्थापना 1979 से हुई थी। जो स्टूडेंट उत्तराखंड का एग्ज़ाम नहीं देते हैं उनके लिए उत्तराखंड के ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जो स्टूडेंट उत्तराखंड का एग्ज़ाम देते हैं तो उनके लिए सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। बाकी लोग उत्तराखंड का छोड़ के बाकी सारी चीज़ें देखिए, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उत्तराखंड में स्थित है लाखा मंडल, जौनसार, खलाम मंडल, खला मंडल और हरिपुर। संसद द्वारा संसद तथा राज्य विधान पालिकाओं की विधान शक्ति पर नियंत्रण लगाता है। अनुच्छेद 245 जो है संसद और राज्य के विधान पालिकाओं की विधान शक्ति पर नियंत्रण लगाता है। जब राष्ट्रपति एक विधेयक को अनुच्छेद 111 के अंतर्गत पुनर्विचार हेतु वापस करते हैं तब ये निषेधाधिकार का प्रयोग होता है, निलंबित निषेधाधिकार। अनुच्छेद 111 के अंतर्गत जब राष्ट्रपति एक विधेयक को पुनर्विचार हेतु वापस कर देता है तब वो जो निषेधाधिकार होता है उसको निलंबित निषेधाधिकार बोलते हैं। इसमें से सही क्या है पूछा गया था कि धन विधेयक केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है, मंत्रिपरिषद लोकसभा के ऊपर सामूहिक रूप से उत्तरदायी है और राज्यपाल राष्ट्रपति राज्यपाल को राष्ट्रपति हटा सकता है, क्योंकि राज्यपाल जो होता है वो राष्ट्रपति के प्रसाद प्रयत्न अपना पद धारण करता है, तो राष्ट्रपति राज्यपाल को हटा सकता है। और धन विधेयक केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है और कहीं नहीं प्रस्तुत किया जाता है। संसद के दोनों सदनों की कार्रवाई में भाग ले सकता है भारत का महान्यायवादी, लेकिन ये वोट नहीं कर सकता है। लोकसभा के अध्यक्ष का कार्य लोकसभा का स्थगन करना होता है, यही मेन काम होता है। और भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ उनचास संबंधित है राज्यसभा से, 249 जो है राज्यसभा से संबंधित है। न्यायिक समीक्षा व्यवस्था प्रणाली प्रयोग में लाई जाती है भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका में। सरकार का अंग नहीं है, निर्वाचन आयोग जो है सरकार का अंग नहीं होता है।
नगरीय स्थानीय निकायों को संवैधानिक दर्जा दिया गया था तो नगरियों के लिए सेवेंटी फोरवां अमेंडमेंट दिया गया था। और अगर हम ग्रामीण की बात करते हैं तो सेवेंटी थ्री ग्राम पंचायतों के लिए और नगरीय के लिए सेवेंटी फोर किया गया था। भारतीय संविधान तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति की व्यवस्था करता है तो सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों में। भारतीय संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष का नामांकन करता है, लोकसभा अध्यक्ष द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि संघ सूची में सम्मिलित विषय है रक्षा, विदेशी मामले, अंतर्राज्यीय व्यापार एवं वाणिज्य। राष्ट्रपति राज्यसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों को मनोनीत करते हैं तो ये किसी को नहीं करते हैं राज्यसभा में। राष्ट्रपति राज्यसभा में एंग्लो इंडियन के सदस्यों को मनोनीत करते हैं। ये क्वेश्चन थोड़ा डिस्प्यूट है, इसका आंसर आप मुझे खुद बताइएगा। भारत की संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता <coughs> सॉरी करता है लोकसभा अध्यक्ष। भारत की संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करता है। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में भारत के राष्ट्रपति का दायित्व संभालता है तो भारत के सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश ये दायित्व संभालता है। लोकसभा की मीटिंग चलाए रखने के लिए गणपूर्ति कितनी होती है? तो कोरम जो होता है एक बटे दस होता है। कोरम एक बटे दस गणपूर्ति पूरी होनी चाहिए।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय नागरिकों के लिए संपूर्ण देश में समान नागरिक संहिता का प्रावधान किया गया है तो आर्टिकल 44 में आ, सिविल कोड यानी समान नागरिक संहिता का पूरा पूरा प्रावधान किया गया है। भारत के राज्यों की सीमा परिवर्तित करने का प्राधिकार किसको? तो भारतीय संसद को है। राज्यों की सीमा को परिवर्तित करने का राइट जो है वो संसद को है। भारत में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायिक पुनरावलोकन के अधिकार लिए गए हैं तो ये अमेरिका से लिए गए हैं। पीआईएल जो होते हैं, पीआईएल नहीं, ये न्यायिक पुनर्वलोकन की बात कर रहा है, न्यायिक पुनर्विलोकन की बात कर रहा है कि ये कहाँ से लिया गया है, ये अमेरिका की बात, अमेरिका से लिया गया है। भारत संविधान की आठवीं सूची संबंधित है तो आधिकारिक भाषाओं से, जिसमें टोटल 22 भाषाएं हैं, ये आठवीं सूची से है। कंप्यूटर नेटवर्क में एल ए एन लैन का मतलब क्या होता है? एल ए एन होता है लोकल एरिया नेटवर्क से होता है। इंटरनेट प्रत्येक होस्ट कंप्यूटर के पास होता है एक यूनिक आईडी और उनका आईपी एड्रेस, यही कंप्यूटर का होस्ट होता है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर पैकेज होता है तो Microsoft Office, Adobe PageMaker और ओपन ऑफिस, ये सारे होते हैं। इंटरनेट प्रौद्योगिकी में डीएनएस का मतलब क्या है? तो डोमेन नेम सिस्टम इसका पूरा नाम है। अस्थायी भाग में टेक्स्ट और अन्य डेटा को भंडारित कर बाद में किसी अन्य स्थान में चिपकते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? चिपकाते हैं क्लिपबोर्ड। कहने का मतलब ये है कि पहले हम कहीं से कट कर लेते हैं या कॉपी कर लेते हैं तो वो कहाँ पे जाता है? तो पहले क्लिपबोर्ड पे जाता है, उसके बाद हम कहीं पे पेस्ट कर सकते हैं तो वो क्लिपबोर्ड के माध्यम से करते हैं। रैम में ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड कौन करता है? तो ये उसको लोड करने को बूटिंग कहते हैं। एक उच्च गति के स्मृति युक्त सीपीयू में प्रक्रिया के दौरान अस्थायी भंडारण हेतु प्रयुक्त की जाती है, उसको क्या कह लेते हैं? उसको एक रजिस्टर कहते हैं। यूआरएल से मतलब क्या है? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है। काफ़ी अच्छे फुल फॉर्म पूछे गए कंप्यूटर से।
एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में अंतिम क्रिया को परिवर्तित करने हेतु तो शॉर्टकट कुंजी है कंट्रोल जेड। अंतिम क्रिया को दोबारा करने के लिए है कंट्रोल जेड। और अगर रीडू की बात होती है, रीडू तो कंट्रोल वाई है, रीडू कंट्रोल वाई है और अंडू कंट्रोल जेड है। ऑफिस 2007 2007 ऑफिस की बात कर रहा है एम एस ऑफिस के वर्ड डॉक्यूमेंट की फाइल क्या एक्सटेंशन होती है, तो ये D dot D O C X होती है। और इससे पहले की जो फाइल होती थी वो डॉट डी ओ सी रहती थी और 2007 के बाद dot D O C X लगा दिया गया है। विभिन्न होस्ट को ईमेल की सुविधा प्रदान करता है S M T P. S M T P का पूरा नाम है सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। ये पूरे ईमेल के होस्ट को सुविधा प्रदान करता है। वेब पेज देखने की आज्ञा वेब ब्राउज़र देता है। एस क्यू एल का मतलब होता है स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज होता है, इसका पूरा नाम होता है। कंप्यूटर का मस्तिष्क कहलाता है C P U, central processing unit होती है। एक मेगाबाइट के बराबर एक हज़ार चौबीस किलोबाइट होता है। काफ़ी वन लाइनर क्वेश्चन अच्छे हैं। नाभिकीय विखंडन के लिए न्यूट्रॉन का यूज किया जाता है नाभिकीय विखंडन के लिए। एक प्रकाश वर्ष समतुल्य है nine point four six one गुणे टेन का पावर फिफ्टीन मीटर। सामान्य प्रकाश की तरंगदैर्ध्य का सही क्रम है पीला, हरा और नीला। पीला, हरा और नीला सामान्य प्रकाश की तरंगदैर्ध्य का सही क्रम है। कवक मूल एक सहजीवी संबंध है फफूंद और उच्च पौधों की जड़ों में। मलेरिया का वाहक कौन है? मलेरिया का वाहक है एनोफेलिस गैम्बियाई मादा मच्छर। तो मलेरिया का वाहक जो है वो एनोफेलिस गैम्बियाई मादा मच्छर है। सिनेमोन वृक्ष का भाग मसाले और औषधि के रूप में प्रयुक्त किया जाता है। तो सिनेमोन वृक्ष का जो भाग है वो छाल जो है उसको मसाले और औषधि के रूप में उसका छाल यूज किया जाता है। थायमिन कमी से क्या हो सकता है? तो थायमिन कमी से बेरी बेरी, ये विटामिन बी की कमी से होता है, विटामिन बी की कमी से होता है। मानव शरीर में पाई जाने सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम है यकृत। और केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान स्थित है शिमला में। केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान स्थित है शिमला। कंडरा तथा स्नायु क्या है? ये संयो संयोजी ऊतक हैं। कंडरा तथा स्नायु क्या है? ये संयोजी ऊतक हैं। प्रतिरक्षी नहीं होते हैं तो ए बी रक्त समूह जो होता है वो प्रतिरक्षी नहीं होता है। उत्साह या उत्तेजना के क्षणों में अधिक मात्रा में एड्रीनेलिन होता है। यही जो होता है जब आप उत्साह उत्साहित होते हैं या उत्तेजित होते हैं तो ये हार्मोन सबसे ज़्यादा हमारे शरीर में स्रावित होता है। परिशोधित स्पिरिट से परिशुद्ध अल्कोहल प्राप्त किया जा सकता है। ये स्थिर क्वाथी आसवन विधि होती है जिसके द्वारा हम लोग परिशोधित स्पिरिट से परिशुद्ध अल्कोहल प्राप्त कर लेते हैं। अच्छा, गैमेक्सिन नामक कीटनाशक का रासायनिक नाम है बेंजीन हेक्साक्लोराइड। ये सब हम लोग गेहूं वगैरह में उसको सड़ने या उसे बेकार होने से बचाने के लिए हम लोग गैमेक्सिन का यूज़ करते हैं, जिसका रासायनिक नाम है बेंजीन हेक्साक्लोराइड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, साधारण शर्करा का प्राकृतिक विकल्प क्या है? स्टीविया पत्र है उसका विकल्प। यूरिया में नाइट्रोजन की प्रतिशत फोर्टी सिक्स परसेंट यूरिया में होती है और जीरो अंश सेंटीग्रेड तापमान की हंड्रेड ग्राम बर्फ को अस्सी अंश सेल्सियस के सौ ग्राम जल के साथ मिलाया गया। मिश्रण में अंतिम तापमान होगा जीरो अंश सेंटीग्रेड।
उत्तराखंड में निचली पहाड़ियों से ऊपर की ओर पर्वतारोहण में वृक्ष क्रम दिखाई देता है, तो पहले साल का होता है, फिर चीड़ पाइन का, देवदार और फिर भोजपत्र का होता है। पौधों तथा जंतुओं के द्विनाम पद्धति का जनक किसको माना जाता है? तो कार्ल लीनियस होते हैं, इनको जो है पौधों तथा जंतुओं के द्विनाम पद्धति का जनक माना जाता है। पौधों की लंबाई वृद्धि के लिए उत्तरदायी प्रमुख हार्मोन है जिब्रेलिन है। पौधों में जो लंबाई होती है, वृद्धि होती है, उसका जो मुख्य उत्तरदायी होता है जिब्रेलिन होता है। दो ताप मापांक समान होते हैं, केल्विन और सेल्सियस, ये दोनों समान होते हैं, दोनों समान होते हैं। गुणसूत्र की अधिकता के कारण डाउन सिंड्रोम यानी जिसको मंगोलाइड इडियट भी बोलता है, बोला जाता है, गुणसूत्रों की संख्या जो होती है कितनी होती है? सब में तो वैसे बयालीस जोड़ी होती है और इक्कीस से संबंधित होती है, इसमें इक्कीस होती है, गुणसूत्रों की संख्या इक्कीस होती है। आकाश नीला दिखाई देता है, इसका कारण है वातावरण में वायु के कणों द्वारा सूर्य के प्रकाश का प्रकीर्णन हो जाता है, इस कारण से आकाश नीला दिखाई देता है। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? ये बहुत बार पूछा जाता है, जे जे थॉम्सन ने की थी। असंवहनी पौधों में पाई जाती हैं तो विभज्योतक कोशिकाएं और पेरेन्काइमा कोशिकाएं और वायु भित्ति, ये तीनों कोशिकाएं असंवहनी पौधों में पाई जाती हैं। अच्छा, इलेसा टेस्ट जो होता है वो एड्स की जांच के लिए एलिसा होता है। अवायवीय श्वसन द्वारा ग्लूकोज के एक अणु से एटीपी के अणु बनते हैं तो दो बनते हैं उससे। विटामिन बी ट्वेल्व का वैज्ञानिक नाम है साइनोकोबालामिन है, काफ़ी बार पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। बैटरी लेड ग्लास जंग रोधक प्राइमर पेंट के निर्माण में लाल वर्णक के रूप में इस्तेमाल होता है, तो इसका पूरा नाम P B three O four है। जल शोधक में प्रयोग होता है पराबैंगनी किरणों का। और जनवरी 2019 में प्रिंट मीडिया में खोजी पत्रकारिता के लिए रामनाथ गोयनका एक्सीलेंस इन जर्नलिज्म अवार्ड दिया गया था एस विजय कुमार को। ये करंट का क्वेश्चन 2019 का था, तो ये अब 20 चल रहा है, चूँकि एक साल से ज़्यादा हो गया तो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है ये, तो इसे छोड़ ही दीजिए। वर्ष 2019 के प्रारंभ में, वर्ष 2019 के प्रारंभ में सबसे पहले पाबुक नामक तूफान आया था, जिससे बुरी तरह प्रभावित कौन सा देश हुआ था? थाईलैंड सबसे ज़्यादा पाबुक से प्रभावित हुआ था। तीन सात जनवरी 2019 को भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच चौथे क्रिकेट टेस्ट, तो ये भी जनवरी का, ये भी छोड़ दीजिए और ये भी छोड़ दीजिए। तो ये थे मोस्ट आपके उत्तराखंड ARO के आए हुए एग्ज़ाम में काफ़ी अच्छे क्वेश्चन थे, जो आपके सारे एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो सो प्लीज़ फ्रेंड, आपका सपोर्ट हमारे लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। God bless you to all.